Hello dear learners, PG is here and welcomes you in PG Point. आज के इस सेशन में हम लोग कंप्लीट कर रहे होंगे जो आपकी जीन पियाजे की थ्योरी है। देखिए, चूंकि आप लोगों का एकदम अभी कह सकते हैं हम first semester है, और दूसरी चीज़ ये है कि ये वीडियो ऐसा रहने वाला है कि चाहे आप अपने CTET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, है ना, अगर आप टीचिंग कोर्स की तरफ एप्लीकेबल हैं और टीचिंग की तरफ आगे जाना चाहते हैं तो इससे आपका पालन छूटने वाला नहीं है। मतलब इवन मैं ये कह सकती हूँ कि जीन पियाजे तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। और आज जिस बुक से मैं आपको ये थ्योरी करा रही हूँ, इसमें बहुत सिंपल और ईजी वे में लिखा हुआ है, कंप्लीट कुछ सब कुछ मतलब दिया हुआ है। शॉर्ट फॉर्म में तो आप हर जगह से पढ़ सकते हो, बट जब तक आप इनका पूरा कंसेप्ट नहीं पढ़ोगे तब तक कहीं से भी क्वेश्चन एग्जामिनर दे देता है, आप पूरा नहीं सॉल्व कर पाओगे, है ना। और नो डाउट कि उस परिप्रेक्ष्य से भी सही है जिसको पूरा पढ़ना है, और उस परिप्रेक्ष्य से भी सही है कि जो थियोरेटिकल एग्जाम देने जा रहे हैं। क्योंकि अगर उन्होंने कह दिया कि जीन पियाजे का सिद्धांत बताइए या उनके सिद्धांत से संबंधित कोई आपसे विशेषताएं पूछ ली, है ना, तो वो सब आप तभी लिख पाओगे ना जब आप पूरा कंप्लीट पढ़ोगे। तो पढ़ लीजिए फटाफट से, उसके बाद में दो से तीन दिन में मैं इसकी PDF जो है वो आपको देने वाली हूँ। तो इसलिए आप लोग क्या करिए, PG Point app install कर लीजिए, वहाँ पर मैं आपको ई नोट्स के फ्री सेक्शन में हम आपको ये PDF दे देंगे, आप तहाँ वहाँ से भी पढ़ सकते हैं रिवीजन के लिए। तो आइए समझते हैं कि जीन पियाजे कौन थे और इन्होंने क्या बताया है अपने सिद्धांत में। तो सबसे पहले जीन पियाजे के विषय में भी जानना जरूरी है। तो देखिए भाई, जीन पियाजे को संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में कार्य करने वाले तत्कालीन मनोवैज्ञानिकों में सर्वाधिक प्रभावशाली माना जाता है। संज्ञानात्मक का मतलब क्या होता है मैम, सबसे बड़ी बात अभी हम आपको कुछ ही पल में यही चीज समझाने वाले हैं। पियाजे का जन्म आपका कब हुआ, तो सबसे पहले ये आप याद रखिएगा 9 अगस्त सन उन्नीस सन अठारह सौ आपका छियानबे में हुआ था। कहाँ हुआ था, तो स्विट्जरलैंड में हुआ था। कभी-कभी आपको ये MCQs में भी पूछ दिया जाता है। और दूसरी चीज़ है कि जब आप अपना आंसर लिख रहे होंगे तो one of the best way to start your answer from here, है ना। 22 वर्ष की आयु में इन्होंने जंतु विज्ञान में पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर ली थी। 22 साल के हमारे बच्चे बीएड नहीं कर रहे, इन्होंने जो है क्या किया था भैया, जी जंतु विज्ञान की पीएचडी, है ना, जंतु विज्ञान में क्या किया था, पीएचडी की उपाधि प्राप्त कर ली थी। इन्होंने जंतु विज्ञान के क्षेत्र में अनेक लेख भी प्रकाशित किए। तत्पश्चात उन्होंने जीव विज्ञान तथा ज्ञान प्राप्ति की प्रक्रिया के मध्य संबंध खोजने का प्रयास किया। किसके मध्य? जीव विज्ञान तथा ज्ञान प्राप्ति की प्रक्रिया के मध्य संबंध खोजने का प्रयास किया। मनोविज्ञान के शिक्षण के दौरान उन्होंने अल्फ्रेड बिने के निर्देशन में फ्रेंच स्कूल के बालकों के बुद्धि परीक्षण का भी कार्य किया। आपको पता है अल्फ्रेड बिने के विषय में हम आपको ऊपर पढ़ा चुके हैं। जिन्होंने हमारी क्लासेस नहीं देखी, मैं आप बता दूं Playlist में अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक। तो वे बालक के द्वारा बौद्धिक प्रश्नों पर दिए जाने वाले गलत उत्तरों से अत्यधिक विचलित हुए कि अरे इन्होंने ये कैसे क्वेश्चंस के आंसर दिए। तो उन्होंने क्या किया फिर, किसने, जीन पियाजे ने क्या किया, अलग अलग आयु के बालकों के द्वारा अपने चारों ओर से बाह्य जगत का ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया का अध्ययन किया। किसने? जीन पियाजे ने, है ना। उन्होंने क्या किया, अब समझो, यहीं से इन्होंने काम शुरू किया और यही एक तरीके से इनका भी संज्ञानात्मक विकास एंड ऑल ये सब चीज़ें इन्होंने अपने उसमें डिफाइन की हैं। अभी हम समझेंगे पूरा पूरा। इन्होंने अपने तीन बालकों का मानसिक विकास, समझो किसने, इनके अपने खुद के जो बच्चे थे तीन, उन पर इन्होंने, कभी-कभी पूछा जा सकता है आपसे कि कौन से आपके ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने अपने बच्चों पर, यानी कि खुद के बच्चों पर एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, तो वो आपके जीन पियाजे थे। इन्होंने अपने तीन बालकों के मानसिक विकास से संबंधित क्षण प्रतिक्षण का विस्तृत लेखा जोखा तैयार किया था और इस लेखे जोखे के आधार पर उन्होंने विकासात्मक मनोविज्ञान के क्षेत्र में अनेक पुस्तकों तथा लेख को प्रकाशित किया। संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान छोड़ते हुए जीन पियाजे 18 सितंबर 1980 को इनका क्या हुआ, निधन भी हो गया। अब समझेंगे हम लोग कि जीन पियाजे ने जो एक शब्द यूज किया संज्ञानात्मक विकास, है ना, तो वो संज्ञानात्मक विकास के जो सिद्धांत दिया, किसने दिया, जीन पियाजे ने दिया। तो इसकी क्या अवधारणा रही, क्या कंसेप्ट्स रहे, वो सब कुछ हम समझेंगे, ठीक। तो जीन पियाजे का जो विकासात्मक मनोविज्ञान का प्रेरक, जीन पियाजे को किसका प्रेरक माना जाता है, तो विकासात्मक मनोविज्ञान का प्रेरक माना जाता है। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मकता पर बल दिया और संज्ञानवादी विकास सिद्धांत का प्रतिपादन किया। पियाजे के द्वारा प्रतिपादित संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट मानव बुद्धि की प्रकृति एवं उसके विकास से संबंधित एक विशद सिद्धांत है। ये पियाजे का मानना था कि व्यक्ति के विकास में उसका बचपन एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है और पियाजे का सिद्धांत विकासी अवस्था सिद्धांत यानी कि डेवलपमेंट स्टेज थ्योरी कहलाता है। यानी कि क्या कहलाता है, जो अपना जीन पियाजे ने सिद्धांत दिया उसको आप क्या कहते हैं भैया, डेवलपमेंटल स्टेज थ्योरी कहते हैं। और इनका मानना क्या था कि जैसे आप लोग हैं इस अवस्था में हैं, बड़े हो गए हैं, तो किसी का एग्रेसिव नेचर होता है, किसी का सॉफ्ट नेचर होता है, किसी को चीज़ें जल्दी समझ में आती हैं, किसी को चीज़ें बाद में समझ में आती हैं। तो ये सब कुछ जो आज हम हैं, जो हमारा नेचर है, इसमें हमारे बचपन का बहुत रोल है। ऐसा किसने कहा? ऐसा आपके जो आपके जीन पियाजे थे इन्होंने कहा, है ना। ये सिद्धांत ज्ञान की प्रकृति के बारे में बतलाता है कि मानव ज्ञान आर्जन क्रमशः कैसे अर्जन करता है। कि मतलब पहले आपको पता था कि वन प्लस टू कितना होता है, थ्री होता है, फिर धीरे धीरे आप सीख गए ग्यारह प्लस बारह कैसे होता है, फिर आप धीरे धीरे कैसे क्वेश्चंस करना शुरू कर दिए कि if you have three balls then I will take one ball from you, then how many balls in your hands, इस तरीके के क्वेश्चन, यानी कि जो आपके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, बच्चे ऐसे क्वेश्चन करने लगे। तो ये आखिर जो धीरे धीरे ज्ञान में बढ़ोतरी हो रही है, ये कैसे हो रही है, इसके विषय में आपके जो जीन पियाजे थे इन्होंने चर्चा की है। और बहुत आराम से इसको पढ़िएगा, भले 45 मिनट लग जाए आज आपको केवल जीन पियाजे पढ़ने में, बट इसके अलावा फिर आप कभी जीवन में भूलोगे नहीं। ये एस्टेट तक के में आपके क्वेश्चन बनते हैं इससे, है ना, CTET में भी तीन चार क्वेश्चन बनते हैं, तो पूरा पढ़िएगा। सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करना नहीं भूलिएगा। अब देखिए ये सिद्धांत ज्ञान की प्रकृति के बारे में बतलाता है कि मानव ज्ञान अर्जन क्रमशः इसका अर्जन कैसे करता है, कैसे इसे एक एक करके जोड़ता है। भाई उसको पता होता है कि पहले बच्चे को ने देखा कि अच्छा जिसके चार पैर होते हैं तो उसके डैडा ने उसको बताया कि बेटा ये कुत्ता है, तो वो समझ गया कि ये कुत्ता है। फिर उसके बाद में उसने बिल्ली देख ली, बिल्ली के भी चार पैर एक पूंछ थी, उसने कहा कि डैडा देखो कुत्ता जा रहा है। तब उसके डैडा ने बताया कि बेटा ये कुत्ता नहीं है, ये बिल्ली है। तो फिर अब वो अपने जो उसके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट पहले आ गया कि नहीं चार पैर एक पूंछ वाला कुत्ता होता है, तो अब उसमें फिर वो उसको कैसे समझाए अपने दिमाग को कि ये बिल्ली है, बिल्ली भी हो सकती है, गाय भी हो सकती है। तो उस चीज़ को भी समझ, समझना है, उसको नया नया करके अपने दिमाग में नए नए कॉन्सेप्ट्स को जोड़ना है। तो ये एक एक करके जोड़ना और कैसे इसका उपयोग करना है, ये सब आपका इन्हीं के सिद्धांत में समझाया गया। व्यक्ति वातावरण के तत्वों का प्रत्यक्षीकरण करता है, अर्थात पहचानता है, प्रतीकों की सहायता से उन्हें समझने का प्रयास करता है तथा संबंधित वस्तु व्यक्ति के संदर्भ में अमूर्त चिंतन करता है, है ना। फिर तीसरी बार जब उसने गाय देखी तो कहा पापा देखो कुत्ता, तो कहा बेटा ये कुत्ता नहीं है तो गाय है। तब उसको याद आया कि पापा ने तो बताया था कि अच्छा कुत्ता होता है जो भौं भौं करता है, बिल्ली होती म्याऊं म्याऊं करती है। तो इस तरीके से वो क्या करता है, अपने जो एक चिंतन होता है ना, अब देखो दो प्रकार के आपके चिंतन होते हैं, एक तो होता है अमूर्त चिंतन और दूसरा होता है आपका मूर्त चिंतन। मूर्त चिंतन वो होता है जब वस्तु हमारे सामने है और उसको हम देख करके कुछ सोचना है, वो कहलाएगा आपका मूर्त चिंतन। और जब वस्तु हमारे सामने ना हो तब हम उसके विषय में सोच रहे हो, वो हमारा क्या कहलाएगा बेटा, अमूर्त चिंतन कहलाएगा। ठीक, तो उक्त सभी प्रक्रियाओं से मिलकर उसके भीतर एक ज्ञान भंडार या संज्ञानात्मक संरचना उसके व्यवहार को निर्देशित करती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति वातावरण की उपस्थिति में किसी भी प्रकार के उद्दीपकों यानी कि स्टिमुलेंट्स से प्रभावित होकर सीधे प्रक्रिया नहीं करता। पहले वह उन उद्दीपकों को पहचानता है, ग्रहण करता है, उसकी व्याख्या करता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संज्ञानात्मक संरचना वातावरण में उपस्थित उद्दीपकों और व्यवहारों के बीच मध्यस्थता का कार्य करता है। पियाजे ने व्यापक स्तर पर संज्ञानात्मक विकास का अध्ययन किया है। पियाजे के अनुसार, समझिए आप, पियाजे के अनुसार बालक द्वारा अर्जित ज्ञान के भंडार का स्वरूप विकास की प्रत्येक अवस्था में बदलता रहता है। यानी कि बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है तो जो उसका मानसिक विकास है उसमें जो चीजें होती हैं वो धीरे धीरे बदलती रहती हैं, इनका ऐसा मानना था। पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत को विकासात्मक सिद्धांत भी कहा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत को और क्या कहा जा सकता है, तो आप बताएँगे कि विकासात्मक सिद्धांत कहा जा सकता है। या हो सकता है पूछ ले आपसे कि विकासात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, आप कह दो मैम ने तो पढ़ाया ही नहीं है। हमने कहा बेटा संज्ञानात्मक कोई तो विकासात्मक कहते हैं, तो विकासात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हुए, आपने कहा मैम जीन पियाजे, हमने कहा वेरी गुड। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन भी आप तभी क्लियर कर पाओगे ना जब आप पूरा कंप्लीट चैप्टर पढ़ रहे होगे ना। चूंकि इनके अनुसार बालक के भीतर संज्ञान का विकास अनेक अवस्थाओं से होकर के गुजरता है, इसलिए इसे अवस्था सिद्धांत भी कहा जाता है। क्या बताया गया, चाहे आप संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत बोलो चाहे आप विकासात्मक सिद्धांत बोलो, चाहे आप अवस्था सिद्धांत कहो, है ना, तीनों बातें एक ही हैं। अब बात आती है, जैसे हमने अभी आपसे कहा था ना कि संज्ञानात्मक जो शब्द आ रहा है तो वो क्या है? संज्ञानात्मक शब्द आपका किससे मिलकर के बना है? संज्ञान से मिलकर के बना है। अब जिसपे पूरा पूरा कह सकते हैं सिद्धांत निर्भर है जीन पियाजे का, तो पहले हम उस शब्द को सीखेंगे कि उसका मतलब क्या होता है। जैसे बार बार आपके सामने शब्द आ रहा है संज्ञानात्मक, तो संज्ञानात्मक किससे मिलकर के बना है आपका? संज्ञान से मिलकर के बना है। अब संज्ञान का अर्थ क्या होता है ये समझेंगे। तो संज्ञान आपका एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें संवेदना, प्रत्यक्षण, प्रतिमा धारण करना किसी चीज को, समस्या का समाधान करना, तर्क करना, चिंतन करना, प्रत्यावहन करना आदि मानसिक संक्रियाएं निहित होती हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं? संज्ञान कहते हैं। एक बालक जब किसी चीज को सोच रहा होता है, चिंतन कर रहा होता है, या वो रिकॉल करता है ना कि अच्छा डैडा ने इससे पहले कहा था कि चार पैर एक पूंछ वाला तो कुत्ता होता है, तो बिल्ली को देखा तो उसने कहा ये तो कुत्ता है, तो उसने क्या किया, अपनी उस चीज को रिकॉल किया। फिर वो तर्क करेगा, जब उसके डैडा ने कहा नहीं ये बेटा कुत्ता नहीं ये तो बिल्ली है, तो कहेगा नहीं डैडा आपने कहा था कि जिसके चार पैर एक पूंछ होती वो कुत्ता, वो तो कुत्ता होता है, तो ये कुत-, ये बिल्ली नहीं है कुत्ता है, तो वो क्या कहेगा, तर्क करेगा बच्चा। हम्म, फिर डैडा उसको समझाएंगे चीज़ों को, तो वो क्या करेगा, उस चीज़ की इमेज बना करेगा, बना करके अपने दिमाग में फिर से उसको क्या करेगा, नया एक थे अपना उसमें एक इमेजिनेशन डेवलप करेगा, है ना। तो उसके अंदर संवेदनाएं होती हैं। देखो जैसे ही मारो भी नहीं बच्चे को, सिर्फ आग दिखा दो या गुस्सा हो जाओ, जाओ मैं नहीं बोलूंगी आपसे, तो बच्चा रोने रोई करने लगता है, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपके किसके अंतर्गत आएंगी, संज्ञान के अंतर्गत। तो संज्ञान कैसी प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रक्रिया जिसके अंतर्गत आप संवेदना, प्रत्यक्षण, प्रतिमा धारण, समस्या समाधान, तर्क, चिंतन और प्रत्यावहन और मानसिक संक्रियाओं से संबंधित बात करते हैं। तो उपरोक्त मानसिक संक्रियाएं संवेदी सूचनाएं हैं और इन संवेदी सूचनाओं के समुचित प्रयोग से बालक की बौद्धिक क्षमता विकसित होती है। संवेदी सूचनाओं का ग्रहण, रूपांतरण, संग्रहण एवं पुनर्लाभ और एवं समुचित प्रयोग ही क्या है आपका संज्ञान है। मानव का संज्ञान विकास जीवन पर्यंत चलता रहता है। जो मानव का संज्ञानात्मक विकास होता है वो कब तक चलता रहता है, जीवन पर्यंत चलता रहता है। उन्होंने मानसिक विकास की अवस्था को ही संज्ञानात्मक विकास कहा है। किसने भैया? अब समझिए, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जीन पियाजे ने मानसिक विकास की अवस्था को ही क्या कहा है, तो उसी को कहा है संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास में बुद्धि, चिंतन और भाषा का परिवर्तन सम्मिलित है। अब समझिए, संज्ञानात्मक विकास का होना, इसका मतलब किसका विकास का होना, बुद्धि के विकास होना, चिंतन का विकास होना और भाषा के परिवर्तन का विकास होना, ये सब कुछ सम्मिलित है। जैसे बच्चा पहले तो मम्मा पापा नहीं बोल पाता ना क्लियर, पहले पापा या बुआ ऐसा बोलना बाबा शुरू करता है, है ना। या कभी-कभी बहुत से बच्चे देखो गलत शब्द बोलते हैं, टमाटर को टमाटर बोल, केवल का टर बोल दे, है ना। या जैसे ये मेरी दीदी थी ना, तो उसका नाम था मोहिता, सपोज that, हम्म, तो जो मेरा छोटा भाई था जब एकदम छोटू सा था तो कहता था तोता, तो क्लियर नहीं बोल पाता था ना। तो वही बात है कि भाषा का परिवर्तन आना, जब बच्चा स्कूल जाता है तो देखो वही चीज़ें क्या होती हैं, सुधार, जो बच्चे की भाषा का विकास है वो शुरू के छः सालों में तो होता ही है, लेकिन जो शुद्ध रूप से उसका भाषायिक विकास होता है वो तो बड़े होकर के होता है। तो भाषा का परिवर्तन, बुद्धि और साथ में चिंतन का होना, ये सब आपका संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत आ जाएगा। परिवर्तन की इस प्रक्रिया में आपका संवेदना, तर्क शक्ति, प्रत्यक्षीकरण, चिंतन, समस्या समाधान जैसे तत्व क्या है, महत्वपूर्ण है, है ना। अब समझो कॉग्निशन यानी संज्ञान के अंतर्गत आता क्या, संज्ञान का मीनिंग क्या है। संज्ञान के अंतर्गत आपकी संवेदी सूचनाएं, चीज़ों को एक्सेप्ट करना। जैसे मान लीजिए हमको किसी ने कोई विषय की जानकारी दी, अब जैसे हमने मान लो आपको एक जो अभी खबर आई है उसके माध्यम से बताया कि आपका पेपर सब्जेक्टिव होगा, तो आपने उसको क्या किया, रिसीव किया यानी ग्रहण किया, ठीक। अब उसके बाद में आपने वही चीज़ अपने अपने दोस्त को बताई कि मैम ने कहा है कि पेपर सब्जेक्टिव होगा, तो आपने उसको क्या किया, ट्रांसफॉर्म भी कर दिया कि हाँ मैम ने कहा है ऐसा ऐसा हो सकता है, ठीक। उस चीज़ का अब जैसे कि मान लो आपने ये क्लास के लिंक उठा करके अपने किसी फ्रेंड को भेज दी, तो इसको क्या किया, विस्तारित किया, आगे बढ़ाया, है ना। संग्रहण करना चीज़ों को, भाई हम आपको पढ़ा रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, चीज़ों को संग्रहित तो कर रहे हैं। उसके बाद में हमने आपसे कहा कि हमने आपको इससे पहले ये चीज़ पढ़ाई थी, हमने आपसे पूछ लिया, हमने कहा किशोरावस्था को तूफान की अवस्था, तनाव और तूफान की अवस्था किसने कहा है, तो आप तुरंत उसको रिकॉल करेंगे कि हाँ मैम ने कहा था कि ये बात स्टेनले हॉल ने कही, तो आप उसको प्रत्यास्मरित करेंगे, है ना। पुनर्लाभ का होना, समुचित प्रयोग करना, ये सब आपका किसके अंतर्गत आ जाएगा, कॉग्निशन के अंतर्गत आ जाएगा, संज्ञान के अंतर्गत आ जाएगा। संज्ञान संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया एवं संरचना की अगर मैं बात करूं तो जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया को मुख्यतः दो बातों में का महत्वपूर्ण माना है, एक तो पहला संगठन और दूसरा अनुकूलन। यहाँ से पूरा कॉन्सेप्ट शुरू हुआ है। अब अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो ये मान के चलिए अब आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इससे पहले कि हम ये चीज़ शुरू करें, एक बार हम चाहेंगे आप लोग सेशन को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य first semester के नाम से Playlist बनी है, जिनकी इससे पहले की क्लासेस छूट गई हैं वो जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये सब चैप्टर सब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्योरी पढ़ना कंपलसरी हो गया, क्यों? क्योंकि पेपर थ्योरेटिकल होने वाला है आपका, है ना। अब सब्जेक्टिव अगर पेपर होगा तो सब्जेक्टिव अगर पेपर है तो थ्योरी आप हमसे ज़रूर पढ़ लीजिए। दो पन्ने के नोट्स पढ़ने से कुछ नहीं होता है, जब तक आप कंप्लीट थ्योरी नहीं पढ़ेंगे आप अपने शब्दों में को चीज़ मतलब चीज़ों को अपने शब्दों में नहीं लिख पाएंगे। ये आप देखो, एक चीज़ बता दें हम आपको, क्लास थर्ड के स्टूडेंट तो होने कि हम आपको दो क्वेश्चन आंसर थे रटवा दें, रटने से कोई मीनिंग नहीं है, है ना। तो कहने का आशय ये कि जब तक आप पूरी बुक नहीं पढ़ोगे, यानी कि जैसे जो हम पढ़ा रहे हैं अगर आप इन चीज़ों को नहीं कवर करोगे ना तो फिर आप लिख कैसे पाओगे चीज़ों को, है ना।
वन लीनियर पॉइंट सिंपल से नोट्स आपके तब काम करते हैं जब आपको थोड़ा लिखना हो। और अभी आप बीएड कर रहे हैं, आपको अपने शब्दों में लिखना होगा। जो एग्जामिनर होगा वो चेक करेगा कि आपके विचार क्या हैं चीज़ों को लेकर के, है ना। तो अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो कंप्लीट पढ़ना बहुत ज़रूरी है चीज़ों को, याद रखिएगा। तो अब बात करेंगे भाई जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया के मुख्यतः दो बातों को महत्वपूर्ण माना है। कौन कौन सी? पहला तो संगठन और दूसरा अनुकूलन। हालाँकि इन पदों के अलावा भी पियाजे ने कुछ अन्य पदों का प्रयोग अपने संज्ञानात्मक विकास में किया है। अब समझेंगे कि संगठन क्या होता है और अनुकूलन क्या होता है, दोनों को समझते हैं। सबसे पहले समझेंगे कि संगठन क्या होता है, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। संगठन से मतलब ये नहीं है कि हम कोई संगठन बना लिए, युवा मोर्चा और ये वो संगठन नहीं। संगठन से तात्पर्य बुद्धि में विभिन्न क्रियाएं जैसे प्रत्यक्षीकरण है, स्मृति है, है ना, चिंतन है, तर्क है, सभी संगठित होकर के करती हैं। उदाहरण के लिए, उदाहरण समझो, एक बालक वातावरण में उपस्थित उद्दीपकों के संबंध में उसकी विभिन्न मानसिक क्रियाएं पृथक पृथक कार्य नहीं करती हैं, बल्कि एक साथ संगठित होकर के कार्य करती हैं। वातावरण के साथ समायोजन करना संगठन का ही परिणाम है। वातावरण के साथ क्या करना? समायोजन करना, क्योंकि वातावरण में तो बहुत सी चीजें हैं, एनवायरनमेंट में तो बहुत सी चीजें हैं, अब इनके साथ आपको समायोजन करना, यही क्या है, एक संगठन का परिणाम है। संगठन व्यक्ति एवं वातावरण के संबंध को आंतरिक रूप से प्रभावित करता है और अनुकूलन बाह्य रूप से प्रभावित करता है। अनुकूलन क्या होता है? तो देखिए भाई, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे में अपने वातावरण के साथ समायोजन की प्रवृत्ति जन्मजात होती है। जीन पियाजे का मानना है कि जो आपके बच्चे होते हैं ना, इनमें क्या होता है, अपने वातावरण के साथ समायोजन करने की प्रवृत्ति कैसी होती है, जन्मजात होती है, है ना, जैसे ही जन्म से ही होती है। बच्चे इस प्रवृत्ति के, बच्चे की इस प्रवृत्ति को हम क्या कहते हैं भैया, अनुकूलन कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुकूलन कहते हैं। पियाजे ने बताया, क्या बताया कि बालक अपने प्रारंभिक जीवन से ही अनुकूलन करने लगता है। जब कोई बच्चा वातावरण में किसी उद्दीपक परिस्थितियों के सामने होता है, उस समय उसकी विभिन्न मानसिक क्रियाएं अलग-अलग कार्य ना करके एक साथ संगठित होकर के कार्य करती हैं और ज्ञान को अर्जित करती हैं। यही क्रिया हमेशा मानसिक स्तर पर चलती है। वातावरण के साथ मनुष्य का जो संबंध होता है, उस संबंध को संगठन आंतरिक रूप से प्रभावित करता है, जबकि अनुकूलन क्या करता है, बाह्य रूप से प्रभावित करता है। अच्छा, संगठन के अंतर्गत आपने देखा चिंतन, बुद्धि, तर्क, ये सब आ रहा है, तो संगठन क्या करता है, आंतरिक रूप से प्रभावित करता है बच्चे को। लेकिन जो अनुकूलन होता है ना, बाहर भाई चार लोगों के साथ अनुकूलन महसूस करना, वातावरण के साथ अनुकूलित करता है बच्चा, तो अनुकूलित, अनुकूलन जो शब्द लिया गया ना, उससे क्या होता है, बाह्य रूप से प्रभावित करता है बच्चे को। तो पियाजे ने अनुकूलन की प्रक्रिया को अधिक महत्वपूर्ण माना है, क्योंकि उससे क्या होता है बेटा, बाह्य रूप से बच्चे को प्रभावित होता है। इस वजह से उन्होंने अनुकूलन की प्रक्रिया को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जीन पियाजे ने। पियाजे के अनुकूलन की संपूर्ण प्रक्रिया को दो उप प्रक्रियाओं में बांटा गया, यानी कि पियाजे जो थे इन्होंने अनुकूलन को बताया कि दो भाग में बांट दिया। कौन कौन सा? एक तो आपका आत्मसातीकरण, यानी कि चीज़ों को आत्मसात करना, दूसरा समंजन। अब समझते हैं कि आत्मसातीकरण क्या होता है। देखो, आत्मसातीकरण का मतलब होता है एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें बालक किसी समस्या का समाधान करने के लिए पहले सीखी हुई योजनाओं या मानसिक क्रियाओं का सहारा लेता है। ये एक जीव वैज्ञानिक प्रक्रिया। जैसे मान लो हमने कभी आपको दो प्लस एक पढ़ा दिया था कि तीन होता है, फिर इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके बाईस प्लस ग्यारह को जोड़ना, ये आपका क्या कहलाएगा? आत्मसातीकरण। यानी कि जो हम पहले चीज़ें सीख चुके हैं वही वाला कॉन्सेप्ट लगा करके आगे की चीज़ों को सीखना, है ना। तो हम एक उदाहरण के माध्यम से भी इसे समझ सकते हैं कि क्या कि जब हम भोजन करते हैं तो मूल रूप से भोजन हमारे भीतर नहीं पाता, बल्कि भोजन से बना हुआ रक्त हमारी मांसपेशियों में इस प्रकार समा जाता है जिससे हमारी मांसपेशियों की संरचना का आकार बदल जाता है। इससे यह बात स्पष्ट होती है कि आत्मसातीकरण की प्रक्रिया से संरचनात्मक परिवर्तन भी होते रहते हैं। पियाजे के अनुसार क्या बताया गया कि नए अनुभव का आत्मसातीकरण कर लेने से अनुभव के स्वरूप में परिवर्तन लाना पड़ता है, जिसने पुराने अनुभव के साथ मिलजुल कर संज्ञान के लिए नए ढांचे को उत्पन्न करना पड़ता है। इससे बालक के नए अनुभवों में भी परिवर्तन आता है, है ना। समंजन का मतलब क्या होता है? समंजन का मतलब होता है कि एक ऐसी प्रक्रिया जो पूर्व में सीखी योजना या मानसिक क्रियाओं से काम ना चलने पर समंजन के लिए ही की जाती है। जैसे हमने आपको बताया नहीं था अभी कि जब बच्चे ने क्या देखा, जब बच्चे ने कुत्ता देखा तो डैडन बताया ये कुत्ता है, फिर उसने जब बिल्ली देखा तो डैडन का बेटा ये कुत-, जब बच्चे ने कहा कि अरे ये भी देखो डैडा कुत्ता जा रहा है, तो डैडन कहा उसके कि बेटा ये कुत्ता नहीं है तो बिल्ली है। तो अब यहाँ पर उसको क्या करना पड़ा? समंजन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो जो पहले उसने सीखा उससे मिलती जुलती आकृति थी, लेकिन वो एक्चुअल में क्या था भैया, कुत्ता नहीं था, बिल्ली थी, है ना। तो पियाजे कहते हैं कि बालक आत्मसातीकरण और सामंजस्य की प्रक्रियाओं के बीच संतुलन कायम करता है, है ना। बच्चे के सामने कोई नई समस्या होती है तो उसमें संज्ञानात्मक असंतुलन उत्पन्न होता है और असंतुलन को दूर करने के लिए वह आत्मसातीकरण या समंजन या दोनों प्रक्रियाओं को प्रारंभ करता है। समंजन को आत्मसातीकरण की एक पूरक प्रक्रिया माना जाता है। बालक अपने वातावरण या परिवेश के साथ समायोजित होने के लिए आत्मसातीकरण एवं समंजन का सहारा आवश्यकता अनुसार लेते हैं। अब अगर बात करें हम संज्ञानात्मक संरचना की यानी कॉग्निटिव स्ट्रक्चर के, तो पियाजे के अनुसार क्या कहा गया कि संज्ञानात्मक संरचना से तात्पर्य बालक के मानसिक संगठन से है। किससे है भैया? बच्चे के मानसिक संगठन से है। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक संरचना से तात्पर्य बच्चे के मानसिक संगठन से है। One of the important line of the कह सकते हैं हम चैप्टर।
तो इस लाइन का मतलब क्या है मैम, इसका मतलब समझो। इसका कहने का आशय है कि बुद्धि में संलिप्त विभिन्न क्रियाएं जैसे प्रत्यक्षीकरण, स्मृति चिंतन हो गया आपका, बच्चे का तर्क करना हो गया, ये सभी संगठित होकर के कार्य करती हैं। तो वातावरण के साथ समायोजन संगठन का ही तो परिणाम हुआ ना। मानसिक क्रिया का संक्रिया का मतलब क्या होता है? बालक द्वारा समस्या समाधान के लिए किए जाने वाले चिंतन को ही हम क्या कहते हैं? मानसिक संक्रिया कहते हैं, है ना। स्कीम्स क्या होता है? स्कीम्स, स्कीम्स का मतलब होता है कि ये बा-, बालक द्वारा समस्या समाधान के लिए किए गए चिंतन का अभिव्यक्त रूप होता है। जैसे मानसिक संक्रियाओं का अभिव्यक्त रूप ही क्या कहलाता है आपका? स्कीमा कहलाता है। बहुत बार ये शब्द आपके सामने आएगा, स्कीमा। तो स्कीमा का मतलब होता है कि ऐसी मानसिक संरचना से है जो व्यक्ति विशेष के मस्तिष्क में सूचनाओं को संगठित तथा व्याख्यायित करने हेतु विद्यमान होती है। ये स्कीमा दो प्रकार की होती है, पहला साधारण और दूसरा आपका क्या, जटिल। साधारण स्कीमा मोटर कार या खिलौने के स्कीमा से समझा जा सकता है। इसी प्रकार अंतरिक्ष का निर्माण कैसे हुआ, इसका इसी स्कीमा क्या तो जटिल होता है, उदाहरण होगा। अर्थात एक ऐसी मानसिक संरचना जिसका सामान्यीकरण किया जाना, मतलब एक ऐसी मानसिक संरचना जिसका सामान्यीकरण किया जा सके उसको हम क्या कहते हैं, स्कीमा कहते हैं। एक ऐसे दो प्रकार के आपके स्कीमाज होते हैं, एक सिंपल और एक कॉम्प्लेक्स। सिंपल का मतलब जैसे बच्चा खिलौना एक बार आप चलाना सिखा दो तो फिर वो उसी प्रकार से चलाएगा, खेलेगा। अब कॉम्प्लेक्स का मतलब जैसे बच्चा आपसे कहेगा कि ये ब्रह्मांड क्यों है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, सूर्य सूर्य हमारे घर में क्यों नहीं रहता है, आसमान में क्यों रहता है, इस तरीके की चीज़ें, है ना। अब पियाजे के सिद्धांत की कुछ विशेषताएं हैं, वो समझेंगे हम लोग। तो पियाजे के अनुसार सीखने के लिए पर्यावरण एवं क्रिया की आवश्यकता होती है। पियाजे के अनुसार सीखना एक क्या है भैया, क्रमिक और एक आरोही प्रक्रिया है, है ना। इन, इन्होंने बताया कि बालक में चिंतन तथा खोज करने की शक्ति उनकी जैविक परिपक्वता, अनुभव तथा इन तीनों की अंतःक्रिया द्वारा निर्धारित होती है। इनके सिद्धांत के अनुसार बालकों के अमूर्त चिंतन पर उनकी शिक्षा का प्रभाव होता है। यदि शिक्षा का स्तर निम्न है तो अमूर्त चिंतन भी निम्न स्तर का होता है। उच्च स्तर की शिक्षा वाले बालकों का चिंतन भी उच्च होता है। इनके सिद्धांत के अनुसार औपचारिक संक्रिया या, यानी कि फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के बाद बालक की संपूर्ण बौद्धिक शक्ति का विकास होता है और वह समस्या समाधान क्रमबद्ध तथा लौकिक तरीके से करने में सक्षम हो जाता है। संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से संबंधित कुछ पक्ष थे आपके। पहला पक्ष था आपका पियाजे ने जो संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से संबंधित चार पक्षों का अध्ययन किया है। पहला पक्ष देख लो कौन कौन से चार पक्ष थे आपके। पहला पक्ष था आपका जैविक या शारीरिक परिपक्वता, दूसरा पक्ष था भौतिक वातावरण के साथ अनुभव करना, तीसरा पक्ष था सामाजिक वातावरण के साथ अनुभव, चौथा था आपका संतुलन।
यानी कि जो जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास था उसमें कितने पक्षों की बात की गई है? तो चार। कौन कौन से भैया? तो जै पहला होता है आपका जैविक या शारीरिक परिपक्वता, दूसरा होता है भौतिक वातावरण के साथ अनुभव, तीसरा होता है सामाजिक वातावरण के साथ अनुभव और चौथा होता है आपका संतुलन। तो आइए जानते हैं क्या बात कही इन्होंने जैविक या शारीरिक परिपक्वता के विषय में। तो ये सिद्धांत जैविक प्रेरकों एवं परिपक्वता से संबंधित है। इसके अनुसार बालक का व्यवहार भूख, प्यास जैसे प्रेरकों से प्रभावित होता है। व्यक्ति का व्यवहार परिपक्वता से ही निरूपित होता है। इस सिद्धांत के अनुसार शारीरिक एवं मानसिक रूप से अपरिपक्व व्यक्ति वांछित व्यवहार नहीं कर सकता। पियाजे ने इस सिद्धांत की आलोचना करते हुए इसे अस्वीकार किया। फिर उसके बाद में इन्होंने बताया कि बालक के अधिगम में उसकी ज्ञानेंद्रियों का बहुत बड़ा योगदान होता है, है ना। जैसे बच्चे की जो ज्ञानेंद्रियां होती है ना, जब तो जब बच्चा सीख रहा होता है, है ना, तो इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, है ना। भौतिक पर्यावरण एवं अभौतिक अनुभव के मध्य तार्किक संबंध पाया जाता है। पियाजे के अनुसार भौतिक वातावरण अधिगम में सहायता करता है। मतलब जो आपका ये फिजिकल इन्वायरमेंट है ना, जैसे कि कह सकते हैं हम बाहर का एटमॉस्फेयर, लोग हैं, पेड़ हैं, है ना, इन सब चीज़ों का प्रभाव बच्चे के सीखने में बहुत मदद करता है। भौतिक पर्यावरण के तीन पक्ष होते हैं। एक तो आपका अभ्यास, भौतिक अनुभव एवं तार्किक गणितीय अनुभव। ये आपके क्या है, तीन प्रकार के भौतिक जो है पक्ष हैं, है ना। अब देखिए उसके बाद में आपका सामाजिक वातावरण से अनुभव। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। ये बहुत अच्छा पॉइंट है कि मनुष्य भैया कैसा प्राणी है, एक सामाजिक प्राणी है। तो ये सामाजिक सदस्यों के रूप में विभिन्न प्रकार की क्रियाएं करता है। सामाजिक वातावरण में सामाजिक क्रियाएं जैसे क्या करना, सहयोग करना। एक बच्चे के अंदर कैसे ये चीज़ डेवलप हो जाती है, जैसे मान लीजिए कोई गिर गया है ना, तो वो तुरंत उसको उठाएगा, बच्चा चाहे उठा ना पाए फिर भी, है ना, फिर भी वो कोशिश करेगा। जब बच्चे की माँ या झूठी मूठी नाटक करने लगे, रोई रोई करने लगे, तो बच्चा उसको चुप कराता है। जैसे मम्मा अपने बेबी को चुप कराती है ना, सो जाओ सो जाओ, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ करके, है ना, तो वैसे ही वो भी चुप कराने लगता है बच्चा भी। तो उसके अंदर प्रतिस्पर्धा की भावना होती है। जैसे छोटा बच्चा होता है तो कहते हैं देखो जल्दी जल्दी बुआ खाना फिनिश कर देगी, जल्दी जल्दी आप भी फिनिश कर दो। तो देखो बच्चा कितने जल्दी जल्दी फिनिश करने लगता है, उसको उसके अंदर प्रतिस्पर्धा की भावना आ जाती है कि कहीं ये हमसे पहले ना फिनिश कर दे, है ना। तो देखो छोटे बच्चों को जब खाना खिलाया जाता है तो उनके साथ यही कंसेप्ट अपनाया जाता है ना। परंपरा एवं लोकाचार जैसे विभिन्न पक्ष सम्मिलित होते हैं। इन पक्षों से प्राप्त अनुभव अधिगम में सहायक होते हैं। पियाजे ने सामाजिक अनुभव को सीखने के लिए भाषा के समाजीकरण को आधार माना है। उसके बाद में संतुलन की बात करूं, अगर मैं बैलेंस की अगर मैं बात करूं, तो पियाजे ने विकास के सभी पक्षों का विधिवत विश्लेषण करके करने के बाद बताया कि अधिगम के लिए सभी सिद्धांतों का सभी सिद्धांतों में समन्वय होना आवश्यक है। पियाजे के अनुसार प्रत्येक विषय में तथ्यों की एक संरचना होती है। सीखने के लिए इस संरचना में संतुलन की आवश्यकता होती है। अधिगम के दौरान उन बालक समस्याओं के साथ व्यवस्थापन करता है तो उसका बौद्धिक विकास क्या होता है भैया? परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है। यही संतुलन की अवस्था होती है और इस प्रक्रिया को ही हम आत्मसातीकरण, समायोजन या अनुकूलन का अहम योगदान कहते हैं। One of the important point of the कह सकते हैं दिस चैप्टर कि यहाँ से अगर संज्ञानात्मक जो विकास की अवस्थाएँ हैं, इनसे एक न एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सीटेट लेवल चाहे आप स्टेट टेट दोगे, इससे क्वेश्चन बन ही जाता है। मतलब पियाजे से अगर क्वेश्चन बनता है तो पियाजे के जो संज्ञानात्मक सिद्धांत है, उनकी जो ये अवस्थाएँ हैं, इनसे ज़रूर जो आपका संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ जब हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं, इनसे ज़रूर क्वेश्चन बनता है। तो बहुत अच्छे से पढ़िएगा, जोरदार तरीके से एक बार फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए। It's my humble request from your channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, एक बार अपने ग्रुप्स वगैरह में शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे सेशन को लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा, और सेशन एंड होने के बाद में कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, कैसी लगी क्लास बताना नहीं भूलिएगा, है ना। PG Point ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, वहीं पर आपको इसके PDF वगैरह मिल जाएंगे एक से दो दिन में, है ना। और बाकी जो आपका दार्शनिक परिप्रेक्ष्य और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य है उसकी क्लासेस भी मैं जल्दी ही स्टार्ट कर दूंगी बीस दिसंबर से ही। हम्म, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, डेली डेली क्लास करके फटाफट से सब खत्म कर देंगे, है ना। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तब तक के लिए आप प्रीवियस क्लासेस जो पड़ी हुई हैं वो देख सकते हैं Playlist के माध्यम से। संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं की अगर हम बात करें तो संज्ञानात्मक विकास बालक की समस्या समाधान किस पे डिपेंड होता है? देखो तो बच्चा कैसे समस्या का समाधान कर रहा है, छोटा है तो वो समस्या का समाधान नहीं कर पा रहा है, बड़ा होता है तो वो कहता है नहीं ये इस चीज़ को ऐसे नहीं ऐसे कर लो। अब जैसे आप लोग इतने बड़े हो गए हैं ना, तो अब घर में कोई प्रॉब्लम आती है ना तो आपसे भी पॉइंट, मतलब आपके भी पॉइंट रखे जाते हैं, यानी कि आपके जो थॉट्स हैं उनको भी सुनते हैं पापा मम्मा लोग। जैसे कोई समस्या आई तो आपने कहा कि पापा ये काम ऐसे नहीं ऐसे कर लो। जैसे मान लो एक समय में दो शादी पड़ गई तो आपने कहा पापा एक इनके यहाँ आप चले जाओ, इनके यहाँ हम चले जा रहे हैं मम्मी को लेकर के। तो कहने का आशय क्या है कि समस्या का समाधान करना, उसके लिए सोचना, तो ये सोचने व निर्णय लेने की जो क्षमता होती है और जो ये सृजनात्मक यानी क्रिएटिव तरीके से जो रणनीति बनाने में योगदान देती है, कौन? आपकी सोचने और निर्णय लेने की क्षमता। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाओं को उल्लेखित किया। ये चारों अवस्थाएं एक दूसरे पर आश्रित हैं, यानी कि एक दूसरे पर निर्भर करती हैं और ये निरंतर चलती रहती हैं। कौन कौन सी चार अवस्थाएं? तो देखिए यही अवस्था ऐसी है जो आपको याद कर लेनी, याद का मतलब आत्मसात कर लेना है। <clears throat> पहली अवस्था इन्होंने बताई संवेदी गामक अवस्था, जन्म से दो वर्ष तक। एक एक करके देखिए, पहली तो जन्म से दो वर्ष तक, ठीक, और दूसरी आपकी कब से कब तक? जन्म से, देखो पहले आपके जन्म से दो वर्ष तक, उसके बाद में दो से सात वर्ष तक, फिर सात से ग्यारह वर्ष तक, और फिर ग्यारह से भैया कब तक? वयस्क अवस्था तक, है ना। तो चार में भागा, तो भाग में बांटा जीन पियाजे ने। तो जीन पियाजे की जो संज्ञानात्मक अवस्था है जन्म से दो वर्ष तक, इसको आप क्या कहेंगे? संवेदी गामक अवस्था। देखो जब बच्चा इत्तू सा होता है। उसके बाद में दो से सात वर्ष तक की आपकी कैसी अवस्था कहलाएगी? तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहलाएगी। सात से ग्यारह वर्ष तक की आपकी अवस्था क्या कहलाएगी? तो मूर्त क्रियात्मक या प्रत्यक्ष संक्रियात्मक अवस्था कहलाएगी, है ना। फिर ग्यारह से वयस्क अवस्था तक आपकी क्या कहलाएगी? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहलाएगी। ये बी, ये जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत के अनुसार हो गई। अब एक एक पढ़ना है आपको। पहली अवस्था क्या थी भैया? संवेदी पेशी अवस्था या इंद्रजनित गामक अवस्था, है ना। तो इस, इन, इसको हम सेंसरी मोटर अवस्था भी कहते हैं। अब यहीं से क्वेश्चन बन जाता है आपसे कि सेंसरी मोटर अवस्था किस अवस्था को कहा जाता है, तो बताएंगे आपके जन्म से लेकर के दो वर्ष तक या जन्म से छह वर्ष तक, है ना। तो आप क्या बताओगे भैया? जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था को हम क्या कहते हैं? संवेदी पेशी अवस्था, या हम इसको और क्या कहते हैं? सेंसरी मोटर अवस्था, या हम इसको क्या कहते हैं? इंद्रिय जनित गामक अवस्था। ठीक, जन्म के समय बालक केवल सरल क्रियाएं ही करता है। बच्चा इस अवस्था में ज्ञान इंद्रियों की सहायता से वस्तु, धन ध्वनियों को, रसों को व गंध आदि का अनुभव करता है। इस सरल क्रियाओं को ही पियाजे क्या करते हैं? सहज स्कीमा कहते हैं। इन्हीं अनुभूतियों की पुनरावृत्ति के कारण बच्चा संज्ञानात्मक आत्मसात व समंजन की प्रक्रिया शुरू करता है। कब? जन्म से दो वर्ष की बात हो रही है। ठीक, जब उसे परिवेश में उपस्थित उद्दीपकों का पता चलता है तो बच्चा अपनी इंद्रियों के द्वारा इनका प्राथमिक अनुभव करता है। इस अवस्था में बालकों में इंद्रिय का अनुभव तथा उन पर पेशीय कार्य करके समझ विकसित हो जाती है और इसी कारण संवेदी पेशी अवस्था भी इसे हम कह-, कहते हैं, है ना। उसके बाद में आती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व देखो इसमें कुछ और भी चीजें बताई गई, वो हम थोड़ा सा ऐसे आपको बता दे रहे हैं। जो आपकी ये जन्म से लेकर के दो वर्ष तक चलती है, इसमें ही बच्चा क्या करता है भाई, ये प्रतिवर्ती क्रियाएं करना, जैसे अंगूठा चूसना हो गया, है ना। और उसके बाद में दोहराने की प्र-, प्रबल प्रवृत्ति आ जाती है, जैसे आप उसको जुबान दिखाओगे तो वो भी आपको जुबान दिखाएगा, है ना। उसके बाद में उलटना पलटना, चीज़ों को छूना, जानबूझकर मनोरंजन। एक बार आपने कहा पप तो वो हंस देगा, है ना। तो फिर जब भी आप उसको पप कहोगे तो वो हंसेगा। उसी तरीके से जैसे मान लीजिए कि बच्चे ने एक बार आपसे क्या किया, आपको मार दिया ऐसे हाथ से, नाक पे आपके टच कर लिया तो आपने हंस दिया तो बार बार आपकी नोज़ को टच करेगा वो, है ना ना। उसके बाद में खिलौने छुपा देने पर क्या करता है, वो ढूंढता है उसको। एक परिस्थिति से दूसरी परिस्थिति में क्या करता है, समन्वय करना सीख जाता है। प्रयत्न एवं भूल से सीखने का प्रयास करता है। वस्तु को ऊपर से नीचे गिराना, वस्तु स्थापन ऑब्जेक्ट यानी कि जो वस्तु उनके समक्ष नहीं है उनके बारे में भी सोचने लगता है। कौन सोचता है? बच्चा सोचता है। ये जन्म से दो वर्ष तक चलता है ना। उसके बाद में दूसरी कौन सी अवस्था आती है भैया? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज जिसको आप कहते हैं। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की द्वितीय अथवा अवस्था होती है जिसको आप पूर्व संक्रिय अवस्था कहते हैं। ये अवस्था आपकी दो वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक, दो वर्ष से लेकर के भैया सात वर्ष तक चलती, सात वर्ष की आयु के मध्य तक चलती है। यानी कि अगर आप लोगों के घर में दो से सात साल के बीच का बच्चा है ना, तो उसको दिमाग में रख करके ये पढ़ोगे ना बेटा, तो और अच्छे से चीज़ों को समझ पाओगे, है ना। इसे हम क्या कहते हैं, पूर्व परिचालन यानी कि प्री ऑपरेशनल अवस्था भी कहते हैं। इस अवस्था में बालक क्या करता है, कल्पना करना शुरू कर देता है, लेकिन अभी वह तार्किक चिंतन करने में असमर्थ रहता है। मतलब तार्किक रूप से आप नहीं लड़ाई कर पाएगा या नहीं आपसे चीज़ों के बारे में पूछ पाएगा, लेकिन वो क्या करता है भैया, अपनी कल्पना करना शुरू कर देता है। इस कारण इस अवस्था को हम अतार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं। तो क्योंकि वो बच्चा तार्किक चिंतन नहीं कर पाता है, इस वजह से इसको हम अतार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं। किसको? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को। इस अवस्था को वह कितने उपअवस्थाओं में बांटता है भैया? तो दो उपअवस्थाओं में जीन पियाजे बांटते हैं। कौन कौन सी भैया? एक तो आपकी चलती है, देखो दो अवस्थाओं में बांट लिया गया, किसको भैया? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को। एक तो आपका प्राक संप्रत्यात्मक अवस्था, जिसको आप दो से चार वर्ष का समय कह सकते हो। एक अंतर्दर्शीय काल, जिसको आप चार से सात वर्ष कह सकते हो, है ना। तो भैया दो से चार साल तक जब बच्चा होता है ना, तो वो क्या करता है, इस अवस्था में सूचकता विकसित हो जाती है। माँ की आवाज़ से माँ की प्रतिमा बन जाती है उसके दिमाग में, है ना। उसके बाद में वो सिग्निफायर का अर्थ समझता है और अपने प्रत्येक कार्य में प्रयोग करता है। अनुकरण एवं खेल द्वारा वो सीख भी जाता है चीज़ों को। जब बच्चा चार से सात वर्ष का होता है तो भाषा चिंतन एवं तर्क का विकास आ जाता है इनमें। गणितीय संक्रियाएं करने लगते हैं, जोड़ना घटाना, तब मतलब इनको ये पता चल जाता है कि दो टॉफी ज़्यादा होती हैं, चार टॉफी कम होती हैं, है ना। या देखो दो टॉफी कम होती है, चार टॉफी ज़्यादा होती है, मैं उल्टा बोल रही हूँ ना, सॉरी फॉर that. तो भैया गणितीय संक्रियाएं सीख जाता है, जोड़ना घटाना गुणा भाग कर लेता है, परंतु उसमें छिपे नियमों को नहीं समझ पाता है ये, है ना। अभी इसके बाद में तर्क क्रमबद्ध नहीं होते इनके, उसके बाद में पलटावी गुणा नहीं कर पाते हैं, अर्थात दो गुणे दो बराबर चार होता है ये तो जानते हैं, लेकिन चार मतलब कुल मिला के इनको ये तो पता है कि two into two is equal to four होता है, लेकिन फोर को अगर अगर हम दो से डिवाइड कर देंगे तो ये टू होगा, ये इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं। हाँ, अब इस अवस्था में बच्चे की कुछ विशेषताएं होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं? बच्चा अपने आसपास की वस्तुओं और प्राणियों व शब्दों में संबंध स्थापित करना सीख जाता है। बच्चे प्रायः खेल व अनुकरण मतलब चीज़ों को दोहरा दोहरा मतलब देख देख के सीखने लगते हैं। पियाजे का मानना है कि इस अवस्था में यानी चार वर्ष तक के बच्चे निर्जीव वस्तुओं को सजीव वस्तुओं के रूप में समझते हैं। चार वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं भैया? निर्जीव, जो आपकी, जैसे आपने देखा होगा, जैसे बच्चा मान लो, आप छोटे की हम आपको एक बात बताते हैं, अभी समझ में आ जाएगी ये लाइन। जैसे बच्चा छोटा होता है, मान लो बेड से लड़ गया, अब बेड से लड़ गया तो उसको दर्द होने लगी, रोने लगा, तो मम्मा क्या करती है, उसकी बेड को ऐसे झूठी मूठी पीट देती है, तुमने मैं भैया को मारा, पप, मतलब बेड को ही मार दिया, बेड निर्जीव वस्तु थी उसको मार दिया, तो बच्चे को लगता है कि हाँ देखो मम्मी ने इनको मार दिया, हमारे चुट्टू लग गई थी, तो फिर वो चुप हो जाता है। जैसे मान लो बच्चा गिर गया है ना, तो जमीन पे ऐसे मम्मा मार देगी पप, तो बच्चा चुप हो जाता है। तो कहने का आशय ये है कि निर्जीव वस्तु को ये सजीव वस्तु ही समझते हैं, है ना। तो इसीलिए मम्मी लोग क्या करती हैं, बच्चे को चुप कराने के लिए आए दिन अधिकतर क्या करती हैं, आप लोगों के घर में बेबी होंगे तो आप लोग इस चीज़ को समझ पाएंगे। बच्चे अपने विचार को सही मानते हैं, बच्चे समझते हैं कि सारी दुनिया उन्हीं के आसपास है। इसे पियाजे ने आत्मकेंद्रितता का नाम दिया, ईगोसेंट्रिज्म का नाम दिया। बच्चे भाषा सीखने लगते हैं, बच्चे चिंतन करना भी शुरू कर देते हैं। छह वर्ष तक आते आते बच्चा मूर्त प्रत्यय तथा मतलब मूर्त जो चीज़ें सामने हैं उनके साथ साथ जो चीज़ें सामने नहीं है उनका भी निर्माण करना सीख लेते हैं। वे रटना शुरू करते हैं, अर्थात वे रटकर सीखते हैं ना कि समझकर। जैसे बच्चों को सिखाया जाता है ना, A for apple B for ball, तो फिर वो ए फॉर आंट नहीं बोलेगा, वो ए फॉर एप्पल ही बोलेगा। मतलब क्योंकि जब बच्चा इस अवस्था में होता है ना तो वो रट कर सीखता है, समझता नहीं है चीज़ों को कि ए फॉर एप्पल भी हो सकता है, एरोप्लेन भी हो सकता है, आंट भी हो सकता है, नहीं, उसको सिर्फ ए फॉर एप्पल ही पता है, है ना। इस अवस्था में बच्चा स्वार्थी नहीं होता है कि मतलब ये नहीं कि उसके अंदर कि लालच हो, हाँ ये सब चीज़ें नहीं होती। धीरे धीरे वह प्रतीकों को ग्रहण करने लगता है। इस अवस्था में बालक कार्य और कारण के संबंध से अनजान होते हैं, है ना। मानसिक रूप से अभी अपरिपक्व होने के कारण वे समस्या समाधान के दौरान समस्या के केवल एक पक्ष को ही जान पाते हैं। तीसरी अवस्था जो जीन पियाजे ने बताई वो आपकी सात से ग्यारह वर्ष की बताई, जिसमें इन्होंने कहा ये मूर्त क्रियाकाल है। इसमें इन्होंने बताया इसे हम लोग प्रत्यक्ष या स्थूल संक्रियात्मक अवस्था भी कहते हैं, जो आपकी सात से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था तक चलती रहती है। इस अवस्था की विशेषताओं का वर्णन पियाजे के अनुसार कुछ इस प्रकार है कि इस अवस्था में बालक अधिक व्यवहारिक और यथार्थवादी होते हैं। तर्क शक्ति की क्षमता का विकास होना प्रारंभ हो जाता है। अमूर्त समस्याओं का समाधान वे अभी नहीं ढूंढ पाते हैं। इस अवस्था में बच्चे वस्तुओं को उनके गुणों के आधार पर पहचानना शुरू कर देता है। इस अवस्था में ठोस वस्तुओं के आधार पर आसानी से बालक मानसिक क्रियाएं करते हैं, परंतु यदि उन वस्तुओं को ना देखकर उनसे शाब्दिक कथन तैयार कर यदि समस्या दी जाए तो वे ऐसी समस्याओं पर मानसिक संक्रियाएं कर किसी निष्कर्ष पर पहुंचने में क्या रहते हैं भैया, असमर्थ रहते हैं। इस आयु काल में तार, बालक तार्किक चिंतन करने योग्य तो हो जाता है, परंतु उसका चिंतन कुछ प्रत्येक वस्तुओं तक ही सीमित रह जाता है। चिंतन में क्रमबद्धता का अभाव भी होता है अभी। इस अवस्था में तीन महत्वपूर्ण संपत्तियों का विकास हो जाता है। तो समझिएगा, सात से ग्यारह वर्ष तक की आयु में जीन पियाजे के अनुसार बच्चा चीज़ों को संरक्षित करना, चीज़ों में संबंध बनाना और चीज़ों का वर्गीकरण करना ये सीख जाता है। यानी कि कंजर्वेशन, कंजर्वेशन का मतलब क्या भैया, संरक्षण करना। अर्थात जब कोई ज्ञान जो पदार्थ रूप में बदल जाने के बाद भी मात्रा, संख्या, भार और आयतन की दृष्टि से समान रह जाता है तो उसे कंजर्वेशन कहते हैं। उसके बाद मूर्त क्रिया काल में बालक अंक, लंबाई, समय, भार जैसे संप्रत्यय सीख जाते हैं और वस्तुओं में कार्य कारण में संबंध जानने का प्रयास करते हैं कि अगर ये हो रहा है तो ये क्यों हो रहा है। जैसे बर्थडे में क्या होता है भैया, केक लाया गया उसके लिए, हाँ कैंडल जलाई गई तो उसको अब वो समझ रहा है कि बर्थडे में क्या होता है भैया, केक लाया जाता है, तो वो इन चीज़ों में क्या कर पा रहा है, संबंध बना पा रहा है, है ना। तो गणित को जानना, है ना, वस्तुओं को गिनना शुरू करना, इसके अलावा क्रम अनुसार व्यवस्था वर्गीकरण करना, पारस्परिक संबंधों को जानने का प्रयास करना, ये सब वो सीखने लगता है। इस उम्र में बालक का चिंतन तार तर्क की तुलना में अधिक क्रमबद्ध एवं तर्क संगत हो जाता है और द्रव की अवस्थाओं को वो ज्ञान हो पाता है, अर्थात ठोस, तरल, भार, तत्व आदि को वो समझने में उत्पन्न हो जाता है। और चौथी अवस्था इन्होंने बताई है, देखो अभी आप लोग घबराओ नहीं, हम आपको पूरा पूरा पढ़ा रहे हैं, इसका शॉर्ट नोट्स भी हम आपको दे देंगे, ठीक है। एक क्लास अभी इसके बाद हम आपको दे देंगे जिसमें कम से कम 20 मिनट में पूरा जीन पियाजे हम कवर कर देंगे, है ना। तो आप लोग घबराओ नहीं, एक बार तो मुझे पूरा पढ़ा लेने दो, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जब पूरा पढ़ोगे तो और अच्छे से चीज़ों को लिख पाओगे। शॉर्ट फॉर्म में हम आपको बता देंगे तो कम लिख पाओगे, है ना। तो औपचारिक संक्रियात्मक जो अवस्था होती है, तो क्या होता है बेटा, इस अवस्था में बारह वर्ष की आयु के पश्चात ये आरंभ होती है, तो जो प्रौढ़ावस्था तक चलती रहती है। कब तक चलती रहती है? प्रौढ़ावस्था तक चलती रहती है। इस अवस्था में बालक पूर्व अवस्थाओं से प्राप्त ज्ञान एवं अनुभव के आधार पर वस्तुओं के गुण दोष की पहचान करता है। बालक किशोरावस्था में प्रवेश कर लेता है और समस्याओं के बारे में जानने एवं उनके समाधान का प्रयत्न करता है। इस अवस्था में बालक मूर्त के साथ साथ अमूर्त चिंतन भी सीख जाता है। इस कारण इसे तार्किक इस कारण इसे हम क्या तार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं। और पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की चतुर्थ व अंतिम अवस्था की कुछ इस प्रकार की विशेषताएं हैं कि बच्चा विसंगतियों को समझने की क्षमता रखता है। बच्चे में वास्तविक, अब भाई ये ग्यारह वर्ष से चल रही है तो अब चीज़ों को तो आप समझ ही गए, क्यों? क्योंकि बच्चे का तो एक किशोरावस्था का काल शुरू हो गया है। तो इसमें क्या होता है कि वो वास्तविक अनुभव को काल्पनिक रूप या परिस्थितियों में प्रक्षेपित करने की क्षमता आ जाती है। बच्चा इस अवस्था में विचारों को संगठित करना और वर्गीकृत करना सीख जाता है। प्रतीकों का अर्थ समझना भी प्रारंभ कर देता है। बारह वर्ष से वयस्क होने तक चलती है ये। बच्चा घटनाओं की परिकल्पना बनाने लगता है और इन्हें सत्यापित करने का भी प्रयास करता है। ये अवस्था संज्ञानात्मक विकास की अंतिम अवस्था कहलाती है और आयु बढ़ने के साथ साथ बच्चे का अनुभव बढ़ने से इन, इनमें क्या होता है, समस्या के समाधान की क्षमता भी विकसित होती है। उन्होंने उनके चिंतन में क्रमबद्धता आने लगती है और इस अवस्था में बच्चे का मस्तिष्क क्या होता है भैया, परिपक्व होने लगता है। अब अब देखो ये जो आपका जीन पियाजे का सिद्धांत था, तो मेन आपकी चार अवस्थाएं थी, यहाँ से हो गया ये एंड। अब लेकिन इनकी शैक्षिक यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में क्या उपयोगिता है ये समझेंगे हम। तो पियाजे ने अपने सिद्धांत में क्या बताया, शिक्षार्थी की भूमिका में को काफी सक्रिय एवं महत्वपूर्ण माना है। इससे शिक्षकों का पाठ्यक्रम तैयार करते समय शिक्षार्थी की अवस्था एवं अभिरुचि पर विशेष ध्यान देकर के कार्यक्रम तैयार करने में सुविधा प्राप्त होती है। यानी कि जब बच्चे का हम सिलेबस डिफाइन कर रहे होते हैं, चैप्टर्स बच्चे को पढ़ाने कौन कौन से हैं, तो ये सब इसमें डिफाइन होता है। पियाजे के सिद्धांत से यह स्पष्ट होता है कि बालकों के चिंतन में जीववाद एवं आत्मकेंद्रित जैसे दोष उत्पन्न हो जाते हैं। इससे शिक्षक को अपने अध्यापन कार्य में विशेष सहायता मिलती है।
वे अपने अध्यापन कार्यक्रम इस ढंग से तैयार कर पाते हैं, यानी कि लेसन प्लान इस तरीके से तैयार करते हैं कि बच्चे इन तरीके के दोषों से शिक्षार्थी जल्द से जल्द स्वतंत्र हो जाए। पियाजे का सिद्धांत ये भी स्पष्ट संकेत देता है कि ठोस संक्रियात्मक अवस्था में बालकों का संज्ञानात्मक विकास इस स्तर का हो जाता है कि वे संरक्षण तथा वर्गीकरण से संबंधित समस्याओं का समाधान कर सकते हैं और इस अवस्था में अर्थात सात से ग्यारह वर्ष की आयु में यदि शिक्षक इन जटिल मानसिक संक्रियाओं को अधिक बढ़ा देते हैं तो इससे उनके बौद्धिक विकास का स्तर काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है तथा शिक्षक के मूल उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। पियाजे के इस सिद्धांत ने शिक्षकों को बालकों के खेल के नए नए संदर्भ में विचार करने के लिए बाध्य कर दिया है, क्योंकि पियाजे ने अपने इस सिद्धांत में ये स्पष्ट कर दिया है कि खेल का शैक्षिक महत्व अधिक है है ना। खेल के माध्यम से बालकों का संज्ञानात्मक संपन्नता विकसित होती है, जो उसके संज्ञानात्मक विकास का एक मूल आधार बनाती है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से शिक्षकों को ये भी स्पष्ट रूप से निर्देश मिलता है कि शिक्षार्थियों को अपनी ही क्रियाओं के द्वारा नई नई सोच व समझ विकसित करने में काफ़ी सहायता कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि शिक्षक को शिक्षार्थी की सहायता बिना किसी आवश्यकता के हर कदम पर नहीं करनी चाहिए, यानी कि बच्चों को आपको हर कदम पे मदद नहीं करना है, क्योंकि अगर आप बार बार ऐसा करोगे तो उसमें स्वायत्तता तथा आत्मविश्वास जैसे गुणों का विकास ही नहीं हो पाएगा। उनको ऐसा लगेगा कि हम अकेले कर ही नहीं हो रहा है, कर नहीं पाएँगे, जब मैम या सर मेरे साथ होंगे हम तभी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँगे ना। तो यहाँ से ये स्पष्ट है कि पियाजे को संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का शैक्षिक महत्व अत्यधिक है। इससे शिक्षकों के अध्यापन कार्य यानी कि टीचिंग के लिए भी और स्वयं भी अच्छा निर्देश मिलता है और साथ ही साथ शिक्षार्थियों के लिए भी ये बहुत अधिक और उपयोगी सुझाव मिल पाते हैं हमको। अब पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के कुछ दोष थे। दोष भाई हर चीज़ की अगर अच्छाइयाँ होती तो बुराइयाँ भी होती। इनकी बुराइयाँ ये थी कि पियाजे का ये मानना था, क्या मानना था अभी तक आपने ऊपर पढ़ा तो आप इन्होंने दे, आपने देखा कि इनका मानना था कि संज्ञानात्मक विकास एक विशेष क्रम में होता है। ये तथ्य अपने आप में सत्य नहीं है, एक क्रम में नहीं होता। हो सकता है कुछ बच्चे उन चीज़ों को जल्दी सीख जाएं और सेम चीज़ कुछ बच्चा उसी चीज़ को बहुत बाद सीख में सीखे, है ना, तो ये क्रम में नहीं होता। यह सिद्धांत जो इन्होंने दिया वो ए, वो संज्ञानात्मक विकास में मात्र प्रत्यय ज्ञान की व्याख्या करता है, तो ये क्या है, पूरा नहीं है एक तरीके से। ये सिद्धांत बालकों के मात्र भाई केवल संज्ञान पर ही फोकस कर रहा है, है ना, बाकी किसी चीज़ पे नहीं कर रहा है। तो इसलिए ना तो उनके कौशल स्किल पे ध्यान दे रहा है, ना तो उनके भावों पे विकास के ध्यान दे रहा है, तो इस वजह से भी ये पूरा नहीं हुआ। हम्म, उसके बाद में इन्होंने मूर्त संक्रिया जो अवस्था बताई है ना, इससे बालक तार्किक तथा क्रमबद्ध चिंतन नहीं कर सकता है। परंतु जब बाद में लोगों ने और सिद्धांत दिए शोध के द्वारा, ये पता चलता है कि पहले भी चिंतन बच्चा कर सकता है। इस सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास की उसकी जैविक परिपक्वता से सीधा संबंध होता है, लेकिन कई शोधों से इसका विपरीत सूचना भी प्राप्त हुई है। तो पियाजे का यह सिद्धांत इस धारणा पर आधारित है कि व्यक्ति के शरीर के भिन्न भिन्न अंगों की तरह बुद्धि का विकास भी धीरे धीरे होता है। ये बातें स्वयं में पूरी तरह से सत्य नहीं है, वास्तव में ये बौद्धिक क्षमता का विकास है, ना कि बुद्धि का विकास है। पियाजे ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन बालकों की विभिन्न क्रियाओं के अवलोकन के आधार पर किया है। इस दृष्टि से यह सिद्धांत वस्तुनिष्ठ कम तथा व्यक्तिनिष्ठ ज़्यादा है, है ना। तो ये इसकी क्या थी, कुछ डिमेरिट्स थे। कल हम आपको क्या पढ़ाएंगे, कोहलबर्ग का नैतिक सिद्धांत पढ़ाएंगे, लेकिन कोहलबर्ग के नैतिक सिद्धांत को हम बाद में शुरू करेंगे, पहले हम इसके शॉर्ट नोट्स करवा देंगे। उससे मैम क्या होगा, हमने कहा उससे ये होगा कि जो आपकी जीन पियाजे की थ्योरी है ना, पंद्रह मिनट में पूरी रिवाइज हो जाएगी। कितने मिनट में, पंद्रह मिनट में पूरी रिवाइज हो जाएगी, वन लीनियर फॉर्म में रिवाइज हो जाएगी, है ना, ताकि अब आपको स्मरण में रहे, अब तो आप पूरा पढ़ चुके हो। फिर हम आपको कोहलबर्ग का जो आपका ये सिद्धांत है ना विकास का, कोहलबर्ग का नैतिक विकास सिद्धांत, ये हम आपको पूरा करवा देंगे। उसके बाद में इसी तरीके से फिर हम वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत है, अगर कल समय मिला तो कल ही, नहीं तो नेक्स्ट डे करवा देंगे। तब कहीं जाकर के आपकी ये पूरी यूनिट वन कंप्लीट हो जाएगी और यूनिट वन की PDF हम आपको कहाँ दे देंगे, PG Point ऐप में दे देंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL का नाम PG Point है। रोज शाम को आपकी क्लास होती है इसी समय पर, है ना। और उसके बाद में PG Point ऑफिशियल के नाम से हमारा इंस्टाग्राम है, आप हमसे वहां से जुड़ सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको ये PDF देंगे। कोर्स आपका रेडी हो रहा है, कोर्स इस बार बहुत अच्छे से डिज़ाइन कर रहे हैं हम, बहुत नई नई चीज़ें ला रहे हैं, क्योंकि एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी है तो उस बेसिस पे हमको डिज़ाइन करना है आपका कोर्स, है ना। तो अभी कुछ भी आपको खरीदने की आवश्यकता नहीं है, बाकी आपकी जैसी मर्जी, क्योंकि यू ऑल आर इंडिपेंडेंट। और पिछली बार हमारे नोट्स से पढ़ करके बच्चे बहुत अच्छे अच्छे परसेंटेज लाए, नो डाउट। अब आपकी इच्छा है ना, कोई फोर्स नहीं है। If you want so you can wait, otherwise whatever you want you can do, है ना। तो PG Point के नाम से TELEGRAM CHANNEL से जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। बाकी चैनल को पढ़ना है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। सेशन अच्छा लग रहा है, समझाने का तरीका अच्छा लगा है तो शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक भी। धन्यवाद। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, love you all, love you my dear class.